सबसे असान देखने को मिलती है बलकि आपको सरकत यह भी पताया जाता है कि आपको एक वीडियो देखके ही अपना नौट्स प्रपेर कर सके और एक्जाम से बहुत अच्छे सबस्क्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले इसी कैटिगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे बीएसी फिफ सैम क्वांटम मेकैनिक्स और लेजर फिलिक्स के यूनिट टू के एक और इंप्टन टॉपिक के बारे में इसका नाम है वन डैमेंशनल पोटेंशल बैलियर केस नंबर वन फॉर अनर्जी केटर दन वी जीरो स्टुडेंट इस टॉपिक को करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि पोटेंशल बैलियर क्या होता देखिए पोटेंशल फंक्शन वी के बीच में और एक्स कॉडिने के बीच में तो जो ग्राफ को बिलेगा वो इस परकार का मिलेगा ध्यान से देगे शूडेंट्स जब एक्स की वैल्यू जिरो होगी एक्स की वैल्यू less दन जिरो होगी तो हमारा जो पोटेंशल फंक्शन है उसकी वैल्यू जिरो रहेगी x is equal to 0 पर आकर अचानक ही potential function में एक abrupt, एक sudden change आजाएगा और potential function की value जो है वो 0 से हो जाएगी v0 जो भी constant रहेगी कहां तक x equal to a तक constant रहेगी उसके बाद again x equal to a पर आकर potential में अचानक ही abrupt change आएगा एक sudden change आएगा means यह जो point होगा x equal to a यह दूसरा point होगा point of discontinuity का पहला point of discontinuity x equal to 0 था जहां पर potential function 0 से एकदम v0 हो गया था और फिर v0 constant रहने के बाद x equal to a पर इस point of discontinuity पर potential function जो v है वो v0 से reduce होगे फिर 0 आजाएगा एकदम अचानक उसमें change आजाएगा तो इस परकार के graph को बोलते हैं हम potential barrier so students हम इस graph को 3 regions में divide कर सकते हैं एक है region x less than 0 जहां पर v की value 0 होगी एक है second region x greater than 0 but x less than a means यह वाला region इसको गोलेंगे region number 2 यहां पर v की value होगी वो v0 होगी और एक होगा region number 3 जोगी x greater than a जहां पर v की value 0 होगी तो हमारा potential function होगा वो कैसा रहेगा vx की value 0 रहेगी x less than 0 के लिए means first region के लिए यह region number 1 को denote कर रहा है value v x की v node हो जाएगी किसके लिए जब x greater than 0 and less than a होगा यह हमारा second region को denote कर रहा है और third region के अंदर जो हमारा v है वो again 0 हो जाएगा for x greater than a, a आएगा यहां पर और यह हमारा third region को represent कर रहा है तो माल लीजी students आज हम के दिसस कर रहे है one dimensional potential barrier जिसमें energy जो है particle की वह वी नोट से ज्यादा है इस potential barrier ज्यादा है तो माल लेते हैं यह है हमारा particle क्योंकि जो इसकी energy है इस particle का mass small m है और energy E है क्योंकि इस वी नोट potential barrier से ज्यादा है तो classical mechanics हमें कहा खहती है कि जो particle है वो hundred percent इस barrier को cross करंगे रीजन नंबर थी में चाहिए रीजन नंबर थी और यहां पर पाटिकल जो है वो हर हाल में पाए जाएगा कि वह आंसमे यह कहती है कि यह क्योंकि यह पार्टिकल जो है वो X-axis के लोग मूव कर रहा है, लेफ्ट को राइट मूव कर रहा है, इस बैरियर के उपर यहां पर इंसिडेंट हो रहा है, X-E is equal to zero point के उपर, तो students, quantum mechanism में कहते हैं कि हर एक पार्टिकल के साथ एक wave associated होती है, और उस wave को हम ऐसे represent कर सकते हैं, तो students, तो quantum mechanism म कहती है कि कुछ पार्ट इस वेव का ट्रांस्मिट होगा और रिजन नम्र थी में एंटर करेंगा ऐसे और कुछ पार्ट जो है वह वापस रिफलेक्ट भी होगा जब कि classical mechanics हमें यह कहते थी कि सरफ 100% transmission होगा यहां वीजरो केफ में reflection बिल्कुल नहीं होगा जबकि quantum mechanics हमें यह कहते है कि particle जो है transmit भी होगा और partially reflect भी होगा means particle को region number one में find करने की probability है वो यहाँ पर non zero रहेगी और particle के जो reflected wave का जो wave function होगा वो यहाँ पर non zero होगा आप यह मान के चलेंगे students इस region के अंदर जो wave के साथ wave function associated है वो side one है और region number two के अंदर जो wave function होगा वेव के साथ associated वो side two होगा और region number three के अंदर wave function जो होगा वो side three होगा और जो wave है तो wave की साथ एक wave number भी associated होता है और wave number गों small k से लिनोट करते हैं और region number one का जो wave number होगा वो k1 होगा region number two का जो wave number होगा वो k2 होगा और region number 3 का जो मारा पास wave number होगा वो A1 होगा again region number 1 और 3 का जो wave number है वो same रहेगा वजब कि region number 2 का जो wave number है वो different होगा वो K2 होगा तो सुनेंट अगर आपको एक्जाम में question आता है कि discuss one dimensional potential barriers for E greater than V0 and drive Schrodinger wave equation for this problem तो आप introduction में क्या लिखके आएंगे आए वो देख लेते हैं consider 1D potential barrier as shown in figure whose potential function is defined as एक हमने one dimensional potential barrier हमने यहाँ पर बनाया है figure के अंदर जिसका potential function कुछ इस परकार से है यहाँ पर जो potential का variation आ रहा है X के साथ वो कुछ इस परकार से आ रहा है इन conditions को obey करते हुए आ रहा है VX की value है जो वो 0 रहेगी X less than 0 के लिए means यहाँ पर V 0 होगा इस region के अंदर region number 1 के अंदर X less than 0 वना region है यह region number 1 और VX की value V not होगी for X greater than 0 and X less than A यहाँ पर आकर point of discontinuity X equal to 0 पर आकर V में अचाना की sudden change आएगा और potential हो जाएगा V not और वो V not constant potential रहेगा X is equal to 0 से लेकर X is equal to A की boundaries तक जिसको हम region number 2 बोल रहे है और VX जो है अचाना फिर 0 हो जाएगा for X greater than A के लिए यहाँ पर आकर second point of discontinuity X equal to A पर आकर potential again reduce हो जाएगा और वो आगे आगे जो है region number 3 जहां तक चलेगा और वहां तक जो V की value होगी वो 0 रहेगी तो students let the particle of energy E move from left to right that is along positive direction of x-axis and its incident on the barrier at x is equal to 0 हमने particle assume कर लिया जिसके energy E है और वो left to right move कर रहा है positive direction of x-axis की तरह move कर रहा है और barrier के ऊपर इस point पर आकर incident होता है for E greater than V0 classically the particle will always gets transmitted through the barrier अगर particle की energy is V0 से ज्यादा है इस potential barrier से ज्यादा तो classical mechanics रहें कहते है कि particle transmit होगा अगर आप 100 बार particle को यहां पर fall करवाएंगे तो 100 बार वो transmit हो जाएगा एक भी बार वो reflect नहीं होगा जबकि quantum mechanics इसका opposite कहती है but quantum mechanically there is finite probability of reflection in the region 1 that is it is not certain that the particle will penetrate the barrier and appear in the region 3 quantum mechanics हमें कहते है कि हर एक moving parts दार एक wave यह associated होगी अगर एक particle incident हो रहा है इस point के ओपर में एक wave incident हो रही है जिसको incident wave बोल रहे है तो quantum mechanics हमें कहते है कि कुछ पार तो इस wave का transmit हो जाएगा region number 3 तक हो जाएगा कुछ पार इसका reflect भी होगा तो students यह है हमारा इसका introduction इसके बाद हम क्या करेंगे तीनो regions को अलग अलग discuss करेंगे और तीनो regions के लिए श्रोड इंजर equation बनाएंगे और तीनो equations के लिए एक general solution लिखेंगे और वहां से हमें साइ 1, साइ 2 और साइ 3 जो की region number 1, region number 2 और region number 3 के wave functions हैं उनकी values भी हम find करेंगे next sections के अंदर तो जले श्रोड देखते हैं तीनो regions का अलग अलग हम Schrodinger wave equation क्या क्या निकल के आएगी देगी स्रोडिंट सिस्टे में हम कौन सी श्रोडिंजर wave equation यूज करेंगे इन डाइ gesch्या है फशीवह्ट दो प्रकार के होती है एक तो श्रोडिंजर time independent एको टिपेडंड है 22, सब्सक्राइब करें तो इस टॉपिक का जो लिंक है आपको मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अब वहां जाके इस टॉपिक को बहुत ही असान लेंग्वेज में प्रक्वेर कर सकते हैं तो स्टॉडेंट्स यह है अमारी स्टॉडेंजर टाइम इंडिप सब्सक्राइब करेंगे फॉर डिजन नमबर वन में हमारा जो प्रोटेंशल फंक्शन है वह वी इक्वल टू जिरू है उसकी वैल्यू जिरू है सो एक्वेशन नमबर वन विकम्स यहां पर वी की वैल्यू पूट कर दो तो आपके पास आजएगा डी स्क्वेर साइगा ड में आपर साइ की जगसाइन लिखेंगे त्योंकि mg1 है त्योंकि फू नमर वन है तिनो एक वह फुट रहेंकि तो श१न इसको आप पूट करेंगे के वन स्कुर्ष इसको आप के वन स्कूर कियो क्योंकि एक आती यह क्योंकि ए होता है हाफ हाफ म स्कूर्ड के रचेटिक एनर्जी के बीच में जो रिजन नमर वन है वहाँ पर वेव नमबल के वन है और जो वेव नमबल लाम्दा और लाम्दा होता है यहां पर वेव एसोशेटिट थी पार्टिकल के साथ तो पार्टिकल ना वेव है तो वेव की वेवलंथ भी होगी और वेवलंथ होती है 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 एच पॉन पी ऊपर चला जाएगा और पी की वेलू पूट करेंगे स्कॉर रुट शुर्षप फूर्मुला बनता है तो इसलिए हमने के वन स्क्वार को फूर्मुला एच गहां पूट किया है सब्सक्राइब है इसका सलूशन को हम कैसे लिखते हैं सलूशन इसका सलूशन होगा है वह हमें साइबन की वैलू क्या देगा जनल सलूशन क्या होगा बात करते हैं रिजन नमबर टू की रिजन नमबर टू जो है वो एक्स डेटर दन जिरो एंड एक्स लेस तन एपर खत्म हो रहा है इस रिजन की बात होगी यहां पर V की value V0 है we have V equal to V0 so equation 1 becomes region number 2 का जो wave function है वो side 2 है और region number 3 का जो wave function है वो side 3 है तो हम यहाँ पर side की जगा side 3 put करेंगे और V की जगा V0 put करेंगे तो क्या आएगा d square side 2 by dx square plus 2m divide by h cut square e minus V की जगा V0 side की जगा side 2 equal to 0 अब हम इसको एक constant put करेंगे और वो constant होगा k2 square यहाँ पर आप k2 square लिखेंगे तो d square side 2 by dx square plus k2 square side 2 equal to 0 यह हमारी 5th equation होगी जहाँ पर k2 square है 2m multiply by e minus V0 divide by h cut square यह 6th equation है तो general solution निकल के आएगा हमारा equation number 5 का जो general solution निकल गाएगा इस परकार की equation का वो वैसे ही निकल गया था जैसे हमने है पिछले section में निकाला था यहां से में side 2 की value मिलेगी जो आप इस equation को solve करोगे side 2 will be equal to c e की पावर आईटा k2 x इस रीजन का जो wave number है वो k2 है इसलिए यहाँ पर k2 लगाएंगे हम आईटा k2 x प्लड़ इस रीजन की बात हो लिए यहाँ पर जो हमारा वी की value है वो जिरू है और अगें हम यहाँ पर equation number 1 में side 3 put करेंगे और वी की जिरू put करेंगे for region number 3 for region 3 x greater than a b equal to 0 so equation 1 becomes d square side 3 by dx square plus 2n divided by h square e minus 0 is e into side 3 equal to 0 तो students इसको हम put करेंगे यह किसकी value है यह k1 square की value है जैसे हमने इसे पिछने section में इसको k1 square put किया था तो students इसको k1 square put करने के बाद d square side 3 by dx square plus k1 square side 3 equal to 0 where k1 square equal to this इसको हम दे चुके है तो इसको आप नहीं देंगे यह हमारी 8th equation होगी the general solution of 8th equation is given by यह भी एक प्रकार के differential equation है second order की तो इसका solution भी पहली 2 equations की तरह same होगा इसको solve करके आपको side 3 की value मिलेगी side 3 will be equal to e into capital e into e e की बावर आइटा k1 x plus f e की बावर माइनस आटा k1 x यह होगी वानी 9th equation तो students यहां पर e and f जो है वो constant है जिनकी जो values है वह हम boundary condition user के निकालेंगे आने वाले sections के अंदर तो students हम तीनो regions के wave function निकाल चुके हैं psi 1, psi 2, psi 3 इनके इसके बाद हम क्या करेंगे हम जो constants आ रहे हैं तीनो equations के अंदर a, b, c, d, e, f उनको हम उनकी values find करने की कोशिश करेंगे और फिर हम देखेंगे के transmission coefficient and reflection coefficient क्या निकल य생 के लिए, तो students last section में अमने तीनो regions के wave functions find कर लीएते, psi 1, Si 2, Si 3, यहiuman के value थी जो हमने fourth equation में निकाली है, Si 2 के value यह थी जो हमने seventh equation में, Si 3 के value जो हमने ninth equation में निकाली थी, तो सुन है, Mek autopsy one के पहलि time है ये वाली, यह क्या represent कर रहे है आएए वो देखते हैं the first term of equation 4 represents wave incident at x is equal to 0 in region 1 तो ये incident wave को represent कर रही है पहले term तो ये हमारी incident wave है a e raise to power item k1 x ये हमारी incident wave को represent कर रही है और ये incident wave x is equal to 0 पर आकर इस barrel के ऊपर incident होई है आएए देखते हैं second term क्या represent कर रही है the second term of equation 4 represents wave reflected at x is equal to 0 in region 1 second term जो है वो reflected wave को represent करें यहां से incident wave का कुछ पार वापस reflect होगा negative direction of x-axis में reflect होगा तो वो होगा मारा ये इसलिए यहां पर minus sign है minus sign means the reflected wave वो negative direction of x-axis की तरफ ट्रेवल करेंगी तो students fourth equation की दोनों term में डिसकस कर लिए हम बात करते हैं seventh equation की first term की वो कह रिपरेंट कर रही है the first term of equation seven represents wave transmitted in region number two अब ये जो second, so seventh equation की first term है वो ये वाली wave है c e raised to power eta k2 x ये positive direction में transmit हुई wave है वो ये रिपरेंट कर रही है और यहांपर plus sign जो है वो ये रिपरेंट कर रहा है कि ये positive direction of x-axis की तरफ ट्रेवल कर रही है आईए रहते हैं ये term क्या represent कर रही है second term of equation seven represents wave reflected at x is equal to a in region number two तो जब ये wave यहांपर incident होगी तो कुछ पार इसका वापस reflect भी होगा और वो reflected part हमारा होगा d e की power minus i तक k2 x यहांपर भी जो reflected wave है वो negative direction of x-axis की तरफ जा रही है इसलिए यहांपर minus sign यहांपर दिया हुआ है तो सब्सक्राइब जो 9th equation है उसकी जो पहले term है वो कह रिप्रजेंट कर रही है the first term of equation nine represents wave transmitted in region number three इस wave का incident इस incident wave का जो यहांपर incident ory x is equal to a पर इस point of discontinuity पर incident ory उसका कुछ पार्ट यहांसे transmit भी होगा region number three में और वो पार्ट क्या होगा हमारा वो पार्ट इस term से रिप्रेजेंट किया जाएगा e आयता k1 x और प्लस पाहिंग है इसका मतलब है positive direction of x एक्सी तरफ इसकी direction होगी यह second part क्या है the second term of equation nine represents wave reflected in region number three देखे students wave number three के अंदर कोई भी point of discontinuity नहीं है point of discontinuity से पहांपर दो है x equal to 0 पर x equal to a पर यहां पर कोई भी point of discontinuity नहीं है तो means region number three के अंदर कोई भी reflection नहीं होगा means महां पर कोई भी reflected wave नहीं होगी means जी जो हमने ninth equation में यह वहले term लिखी है यह 0 होना पड़ेगा इसको हमने 0 के बड़ाबा रखना पड़ेगा as there is no discontinuity in region three so there will be no reflection and hence there will be no reflected wave in region three so f e raised to power minus ita k1 x जो की reflected wave को represent कर रहा है region number three के अंदर वो 0 होगा e की power minus ita k1 x 0 नहीं हो सक्था क्योंकि k1 0 नहीं हो सक्था इसका मतलब f 0 होगा अगर हम f को 0 put कर दें यहां पर यहां पर f को 0 put कर दें तो side three की value क्या हो जाएगी so equation nine becomes side three equal to e capital e into e की power ita k1 x देखे students हम इस topic मानके चलेंगे कि जो हमारा incident wave का amplitude है incident wave का amplitude है इसको हम मानके चलेंगे unity means one मानके चलेंगे means हम a की values topic में one लेके चलेंगे let amplitude of incident wave a is equal to one b है reflection coefficient तो उसको हम r से denote कर दें b को और e finally जो हमें transmitted wave बीजी है region number three में महा पर जो transmitted wave का amplitude है वो यह है तो हम e को capital T से denote कर देते हैं transmission coefficient इसको हम बोलेंगे तो students इन तीनों को हमने 11th equation मान लिया using 11 in 4 fourth equation यह है साइबन की value क्या हो जाएगी a को हमने 1 माना है तो 1 into e की power ita k1 x plus b को हमने r माना है r into e की power minus ita k1 x तो यह equation ऐसे बन जाएगी si1 equal to e की जगा 1 रख दिया e की power ita k1 x ऐसे देगा plus b की जगा हमने यहाँ पर a रख दिया reflection coefficient e की power minus ita k1 x यह की बाने 12th equation तो और और 10th equation में भी हम 11th equation को use करेंगे using 11 in 10th 10th में हमने e को t माना है e को transmission coefficient के बरावन माना है तो हम यहाँ पर e की जगा t लिख देंगे तो si3 की value आजेगी equal to t e की power minus ita k1 x तो हमारे पास 3 wave function जो नए शीरे से हमने बनाए है वो होंगे एक तो यह बला होगा si1 equal to this दूसरा होगा si2 equal to this इसको बिल्कुल नहीं हमने शेड़ा यह ऐसे देगा यह 7th equation है और si3 होगा हमारा यह तो 12th 7th and 13th equation को next section में हम use करेंगे और वहाँ सी values find करेंगे c की d की r की and d की और यह सब हम करेंगे next section के अंदर last section में हमने 3 wave function निकाल लिये थे थोड़ी modification करके पुराने wave functions के अंदर जिसको हमने 12th 7th और 13th equation दिया था साइवन के value थी यह साइटू के value थी यह साइटू के value थी यह साइटू के value थी देगे शोड़न जब हमने c d r t in coefficients की value निकालनी है in constants की value निकालनी है boundary conditions को use करे boundary conditions क्या कहती है at x is equal to 0 साइवन साइटू equal होगा at x is equal to a at x is equal to 0 साइवन साइटू यह है 14th equation at x is equal to a second point of discontinuity के उपर साइटू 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 यह है 15th equation third at x is equal to 0 अगर x is equal to 0 साइटू equal है at x is equal to 0 इनके derivatives भी equal होगे so at x is equal to 0 इनके derivatives भी 0 होगे at x is equal to a अगर at x is equal to a पर साइटू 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 है तो means at x is equal to a d साइटू बाई एक्स equal to d साइटू यह है हमारी साइटू साइटू इक्वेशन है इन चारों boundary conditions को यूज करके हमें c d t and r की values find करनी है तो students पहले हम पहली बाउंडरी condition यूज करेंगे 14th जो हमारी equation है boundary conditions की at x is equal to 0 साइटू साइटू होंगे साइटू के अंदर हम x जिगा 0 साइटू के अंदर हम x जिगा 0 साइटू के अंदर हम x जिगा 0 साइटू जिगा साइटू के बाद उनको आप equal रख दीजिए अगर आप x जिगा 0 करते हैं तो 1 into e की पावर 0 क्या होता है e की पावर 0 होता है 1 तो 1 into 1 क्या हो जाएगा 1 plus r e की पावर अगें 0 हो जाएगा तो r into e की पावर 0 means r into 1 that is 1 r हो जाएगा तो 1 plus r आ गया psi 1 में x की value 0 put करने के बाद equal to, अगर आप यहाँ पर x की value 0 put करते हैं तो c into e की पावर 0 c into e की पावर 0 means c into 1 that is c plus ऐसे आप यहाँ पर x की पावर 0 put करके plus d into e की पावर 0 means d into 1 that is d आ जाएगा यह हमारे relation बन गया 1 plus r equal to c plus d इसको हमने दे जिया 18th equation देकिस आप हम second boundary condition use करेंगे second boundary condition क्या है at x is equal to a side 2 equal to side 3 means side 2 and side 3 में x जिए a put कीजिए और जो answer निकलेगा equal put कर दीजिए जब यहाँ पर x equal to a put करेंगे यहाँ पर x c value a put करेंगे तो क्या आएगा c into e की पावर 0 eta k 2 a plus d into e की पावर minus eta k 2 a यह हमने side 2 में जहाँ जहाँ आएगस ता है वहाँ पर a put करके यह निकाल लिया equal to equal to but x जिगा आपको a put करना पड़ेगा side 3 हमारा यह है यहाँ पर a put कर दीजिए तो equal to t e की पावर eta k 1 a यह हमारी 19th equation होगी उसके पार students जो boundary condition अगर 16 17 तो अगर हमें use करना है तो बहले आपको side 2 and side 3 का derivative find करना पड़ेगा x के respect में तो हमें इन 3 equations का derivative करना पड़ेगा x के respect में आएगे वह करते है differentiating 12th 7th 13th wrt x we get d side 1 by dx formula यहाँ पर यह पर use करेंगे e की पावर a x का derivative होता a into e की पावर a x जो constant होगा e की पावर में वह आगया जाएगा e k e k और e की पावर a x हमारा ऐसी रहेगा तो students आईए करते हैं one हम लिखेंगे नहीं ita k1 यहाँ पर constant ita k1 आगया जाएगा e की पावर ita k1 x ऐसी रहेगा r ऐसी रहेगा और e की पावर ita k1 constant आगया तो minus ita k1 e की पावर minus ita k1 x यहाँ से ita k1 common आ जाएगा तो आपके पास अंदर बच्छे का e की पावर ita k1 x minus r into e की पावर minus ita k1 x यहोगी 20th equation यह d7 by dx आ गया ऐसी आप इस equation का derivative करके 7th equation का derivative करके x के respect में तो आपको मिल जाएगा d side 2 by dx यहाँ ita k1 common आएगा यहाँ से ita k2 common आएगा तो वह मैं आपके लिख दिया ita k2 यहाँ पर c लिखा होगा तो यहाँ पर c आएगा वहाँ पर हमें कुछ नहीं लिखा होगा e की पावर ita k2 x minus d e की पावर ita k2 x यहाँ 20th equation आगी 7th equation को x के respect में derivative करके और जो 13th equation को x के respect में derivative करेंगे तो d side 3 by dx equal to ita k1 आगे आजाएगा साथ में tse देगा e की पावर ita k1 x राजाएगा यहाँ 20th equation अब हम इन derivatives find कर लिए तीनों functions के d side 1 d side 2 by dx and d side 3 by dx x की values find कर लिया है next section में हम इन तीनों equations के ऊपर 20, 21, 22 के ऊपर 16th and 17th boundary conditions apply करेंगे और find करेंगे new equation ताकि हम अपने constants की values find कर सकें यह कर रहेंगे हम next section के अंदर तो students last section में हमने तीनों wave function के derivative निकार ली थे d side 1 by dx d side 2 by dx इसको हमने 20, 21, 22 equation दिया था और पहले दो boundary conditions use करके हमें 18th और 19th equation मिली थी जो मैंने यहां पर लिख दी क्योंकि अभी यह use होएगी थोड़ी देर में तो students अब आम बाकी की दो boundary condition जोके मारी 16th और 70th equation में लिखी थी वो हम यहां use करेंगे इन तीनो equations के अंदर students at x is equal to 0 d side 1 by dx equal to d side 2 by dx है तो using 16th equation in 20th and 21 means जहां जहां आपका x है यहां पर d side 1 by dx में जहां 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 आपका x है यहां पर d side 2 by dx में जहां यहां x की value 0 फुट केजिए और यहां को वह बहुट को एक्वर लग देजिए तो ita k1 ऐसे आएगा bracket start e की power ita k1 x है तो यहां पर जब x की value 0 फुट गए तो e की power 0 हो जाएगी तो वह 1 आ जाएगा minus r into 1 e की power 0 1 होता है तो 1 minus r equal to ita k2 c into 1 क्योंकि e की power 0 1 हो जाएगा c minus d into e power 0 to minus d आ जाएगा आपका तो students इसको solve कर लेते हैं ita से ita cancel कर दीजिए आप और k2 को अपॉण में भेज़ी जे k1 by k2 equal to 2 आ जाएगा 1 minus r equal to c minus d यह हमारी 23rd equation हो गई तो students उसके बाद आप क्या करेंगे जो 17th equation है means second boundary condition है जो हमार पर derivative आली उसको आप use करेंगे यहां पर और यहां पर क्योंकि at x is equal to a d side 2 by dx equal to d side 3 by dx है x लिखा हो यहां पर और यहां पर a put कर दीजिए और यहां पर भी a put कर दीजिए जो answer आएंगे x की value a put करने के बाद उनको आप equal लिख दीजिए students आयटा k2 है तो मैंने आयटा k2 लिख दें यहां पर आयटा k2 c e की पावर आयटा k2 a minus d into e की पावर k2 a जहां चाहा x अब हम पर a put करते जा रहे है equal to यह वाला wave function आयटा k1 t e की पावर e की पावर आयटा k1 a यहां पर भी x की पावर आयटा k1 a यहां पर भी x की पावर आयटा k2 a तो दोनों wave derivatives जो है वो equal हो जाएंगे at x is equal to a d side 2 by dx equal to d side 3 by dx वाली boundary condition आपने यहां पर apply कर दी तो k2 का आप निचे भी जी तो final equation आपके बन के आएगी c e की पावर आयटा k2 a minus d e की पावर माइनस आयटा k2 a equal to k1 by k2 t e की पावर आयटा k1 a यह होगी मारी 24th equation तो student सबाब चाहर boundary condition थी तो बचाहर boundary condition यूसर के आपके चार equations बनीती 18th 19th 23 and 24 तो student सबाब क्या करेंगे 18th और 23 को add करेंगे यह हमारी 18th और यह हमारी 23 left hand side को left hand side में add करेंगे right hand side में right hand side में add करेंगे 1 plus r हमारी जो इदर की left hand side 18th equation की plus 23 equation की left hand side k1 plus k1 divided by k2 into 1 minus r equal to c plus d and c minus d को add करेंगे तो minus d से plus d cancel हो जाएगा और c plus c बन जाएगा 2c तो students को simplify करते हैं 1 plus r plus k1 by k2 को 1 से multiply करते हैं 1 k1 by k2 को minus r से multiply करते हैं तो आपको step मिलेगा उसके बाद 1 plus k1 by k2 means constant nums को 1 bracket में कर लिया प्लस r यहां से common लिया इस time में से इस time में से तो आर common लेने के बाद आपको बचेगा 1 minus k1 by k2 equal to 2c यह होगी 25 equation तो आपने 2c की value निकाल लिया ऐसी हैं 2d की value निकाल सकते हैं जब आप करेंगे 23rd equation को 18th equation में से subtracting 23 from 18th तो 18th में से subtract कर रहे हैं तो पहले 18th की left hand side लिखेंगे 1 plus r minus फिर 23 की left hand side minus करेंगे k1 by k2 1 minus r तो minus लगा के हम नहीं पर लिख दिया equal to जब आप minus करेंगे इसको c minus c plus d में से c minus d minus करेंगे तो c से c cancel हो जाएगा और d और यह minus का d plus का d बन जाएगा sign change होंगे d plus d बन जाएगा 2d तो उसी तरह से जब आप इस brackets को open करेंगे और इसको rearrange करेंगे constant हम से एक bracket में लिखेंगे तो आपको मिलेगा 1 minus k1 by k2 plus r 1 plus k1 by k2 इसको arrange करके equal to 2d तो यह होगी 26 equation तो 2c और 2d की value find कर चुके है इसके बाद के तो steps है वो देखेंगे आप next section के अंदर तो शुरहन लास section में हम 2c की value find कर चुके थे जिसको हम 25th equation दियाता है और 2d की value find कर चुके थे जिसको हम 26th equation दियाता देखेंगे इस boundary condition को use हके हमने दो और equations बनाएती जिनको हमने पिछते sections में 19 and 24 equation दिया था अब add and subtract करने की बारी in equations की है इन दोनों को add करके हो जाएगा 2c e की power ita k2 a equal to जब आप इन दोनों को add करेंगे और common लेंगे t e की power ita k1 a दोनों में common है तो common लेंगे तो यहां 1 बच्चे का plus k1 by k2 आ जाएगा तो add करने के बाद common लेने के बाद right hand side को इन equations की आपको मिलेगा 1 plus k1 by k2 into t into e k1 a यह होगी 27th equation अब हम इनको subtract करेंगे सब्ट्राइट करेंगे सब्ट्राइट करेंगे एक step और करना आपको 2c आ रहा है तो आपको 2c की value पता है ओपर 25 equation में वह value आपको यहां put करनी है using 25 in 27 तो 2c की जगा यह value put करेंगे आप रहेगी यह फाले टम 27th equation की राइट-hand side same रहेगी तो हमने यह आपको 2c की value put कर दी है बाली तो students उसके बाद इसको हमने देजिए 28th equation उसके बाद आप इन दोनों को subtract करेंगे जब आप subtract करेंगे तो sign change होगे यह आपर और तो यहाँ से चुटन लेंगे तो पी बावर आईटा कवर दुन ऐगा बार कॉमन आएगा वॉन माइनस के वन बाइक के तू हैं जो की टुटन फी क्यूसिज है वहाली शुटन्स प्तुटन्स तूट्ट है यहां थिस्ट्स इन 29 तो तुड्स टूडी की वेज़ पूर्ट करेंगे ये वाली 1-K1 बाइकटी प्लस R एंट्टु 1- K1-K2 ब्रैकट क्लोज एंट्टु एक पावर माइनस आयटा केटू एक्वाल तो यह वाले चाहिप जो है वो बिल्कूर सेम रहेगी और इसको नदेंगे थार्टित एक्वेशन तो इसके बात की जो स्टेप से आँ करेंगे आपके नेक्स सेक्षन के अंतर सुरे लास्ट सेक्षन में हम हम 28th and 30th equation form कर चुके थी यह काफी complicated equation निकल कर थी मारक पाइस dividing 28 by 30 this is our next step तो आप divide करेंगे left hand side को left hand side से right hand side को right hand side के divide करेंगे तो यह upon यह करेंगे तो यह लिग दिया upon में यह लिग दिया equal to a divide by यह जब divide करेंगे तो यह term cancel रहेंगे क्योंकि सेम है तो equal to में बचेगा 1 plus k1 by k2 1 minus k1 by k2 अब हम करेंगे cross multiply 1 minus k1 by k2 को इससे multiply करेंगे इससे multiply करेंगे उसी तरह से पूरी term को उधर लेकर जाएंगे और 1 plus k1 by k2 को इससे multiply करेंगे इससे multiply करेंगे जहां से देखिए 1 minus k1 by k2 into 1 plus k1 by k2 means a minus b a plus b क्या identity लगेगी वह हो जाएगा a square minus b square means 1 minus k1 square divided by k2 square plus r 1 minus k1 by k2 into 1 minus k1 by k2 यह हो जाएगा 1 minus k1 by k2 का whole square into e की power i type k2 ऐसे ही देगा equal to जब अब 1 plus k1 by k2 को 1 minus k1 by k2 से multiply करेंगे तो a plus b a minus b के identity लगेगी तो यह हो जाएगा a square minus b square means 1 minus k1 square by k2 square plus r हमारा ऐसे ही रहेगा 1 plus k1 by k2 into 1 plus k1 by k2 हो जाएगा 1 plus k1 by k2 का whole square क्योंकि यह दो बार हो जाएगा और into e की power minus i type k2 हमारा ऐसे ही रहेगा इसे next step में आप क्या करेंगे r वली terms को excite करेंगे और बिना r वली terms को excite करेंगे r वली terms को जब आप इदर करेंगे तो r यहां से और r यहां से common आजएगा तो r बाहरा आएगा into 1 minus k1 by k2 का whole square into e की power i type k2 a minus क्योंकि यह plus की term थी इदर आके minus की हो जाएगी minus 1 plus k1 by k2 का whole square into e की power minus i type k2 a तो r वली terms आपने excite कर ली equal तो बिना r वली terms कौन कौन से एक यह वाली है और एक यह वाली है और दोनों में 1 minus k1 by k1 का square by k2 का square जो है वो common आ रहा है यहां से भी और यहां से भी यह common ले लिए हमने भाग 1 minus k1 square by k2 का common ले लिए अंदर बच्चेगा e की power i type k2 a पहले अब यह अवली term लिखेंगे e की power minus i type k2 a और यह term जब इदर आके minus की होगी तो माइनस e की power i type k2 a आ जाएगा रियर्रेंज आप इसको बड़ी सानी से कर सकते हैं तो इसके बाद की जो steps के students वह हम करेंगे next section के अंदर सकते हैं